तो हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग के क्वेश्चंस देखेंगे, क्योंकि आप में से बहुत लोगों की डिमांड आ रही थी कि रीजनिंग बहुत दिन से नहीं हुआ NAVY के लिए। तो रीजनिंग के आज हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे जो कि navy AA S S R और MR के एस्पिरेंट्स पे फोकस्ड हैं पूरे। तो देखिए, रीजनिंग के लिए मेरी आप लोगों को एडवाइस यही रहेगी कि आप pdf लिंक दिया रहता है नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी को बस डाउनलोड करके अपने आप से लगाएँ और रीजनिंग में एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। जितना मैं आपको करवा रहा हूँ सिर्फ उतना ही करिए, एक्स्ट्रा रीजनिंग में करने की ज़रूरत कुछ नहीं है। बुक मत खरीदिएगा, कुछ मत करिएगा, बस हाँ अगर क्वेश्चंस आते हैं कहीं आपके मॉडल टेस्ट पेपर में, कहीं आप देखते हो तो ज़रूर सॉल्व कीजिए उसको, लेकिन अलग से बुक खरीदी खरीदना और अलग से इसके लिए प्रिपरेशन का एक टाइम निकालना वो मत कीजिएगा, क्योंकि आप इतना ही अगर कर लोगे तो आपका रीजनिंग सेक्शन कवर हो जाएगा। और अगर आपको क्वेश्चंस मिलते हैं तो वो आप सॉल्व कर सकते हो। तो आपको करना क्या है, आपको pdf डाउनलोड करना है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उसका pdf का, तो वो डाउनलोड करके आप ऑनेस्टली सभी को ढंग से लगाइए क्वेश्चंस को और फिर वीडियो देखेंगे तो और उसका बेनिफिट मिलेगा कि अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है या फिर वो चेक करने के लिए कि आपके सारे आंसर सही हैं या नहीं, क्योंकि रीजनिंग में कुछ ही एक दो क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा गलत होने चाहिए आप लोगों को, क्योंकि रीजनिंग एक बहुत ही ईजी सेक्शन होता है और इसमें आप लोगों को कोशिश करनी है कि पूरे आपको स्कोर करना पूरा। और देखिए ये आपका जीके सेक्शन में आता है जिसमें कि आपके अप्रॉक्स दस क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं, तो वेटेज भी अच्छा खासा है। वैसे मेक श्योर कि आपको दसों के दस सही होने चाहिए, तो उसी पर मैंने फोकस ये क्वेश्चंस लिए हैं और pdf लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी आज के इस वीडियो में मैंने थोड़ा सा बेसिक से चालू करने की कोशिश की है और थोड़ा सा क्वांटिटी भी क्वेश्चंस की कम है, तो धीरे धीरे क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों क्वेश्चंस की बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो अब देखते हैं आज के क्वेश्चंस। तो तो पहला क्वेश्चन है, उसके लिए ये दिए गए इंस्ट्रक्शन की निम्न श्रेणियों को पूरा करें। तो यहाँ पर जो ब्लैंक्स आप देख रहे हो तीन क्वेश्चंस में, पहले के तीन क्वेश्चंस में, वहाँ पर आपको ब्लैंक भरने हैं, तीन नहीं मैं कहूँगा चार क्वेश्चंस में। तो पहला देख लेते हैं, पहला एक सौ ये वन हंड्रेड फोर्टीन, एक सौ चौदह, फिर दो सौ पच्चीस, फिर तीन सौ छत्तीस, फिर चार सौ सैंतालीस और उसके बाद ब्लैंक दिया गया। तो ये आपको ब्लैंक भरना है। तो एक तो जनरल ट्रेंड होता है जो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं कि उनमें सीधे डिफरेंस में ही कुछ एक ऑर्डर छुपा होता है जो आपको पहचानना होता है। तो यहाँ पर भी वही है ये, यहाँ पर आप देख सकते हो वो चीज़ आपको समझ में आ जाएगी और वो चीज़ प्रैक्टिस सही आएगी। तो इसी वजह से मैंने कहा कि ऑनेस्टली आप इस चीज़ को लगाइएगा pdf डाउनलोड करके, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे जब चेक करोगे तो सभी में 111 यानी कि 111 का डिफरेंस आ रहा है। एक सौ चौ दो सौ पच्चीस में एक सौ चौदह घटाओगे तो एक सौ ग्यारह आएगा, फिर तीन सौ छत्तीस में दो सौ पच्चीस घटाओगे तो एक सौ ग्यारह आएगा, फिर चार सौ सैंतालीस और तीन सौ छत्तीस में घटाओ घटाओगे तो एक सौ ग्यारह आएगा। तो यानी कि जो चार सौ सैंतालीस में अगर हम ग्यारह जोड़ एक सौ ग्यारह जोड़ देंगे तो अगला जो नंबर है वो हमको मिल जाएगा। तो एक सौ ग्यारह जोड़ेंगे तो आएगा फाइव फाइव एट, यानी कि पाँच सौ अट्ठावन इसका सही आंसर होगा। देखिए वहाँ पर आपको हर क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन <clears throat> practice के लिए आप यहाँ पर बिना ऑप्शंस के अगर जितना करेंगे उतना ही आप लोगों के लिए सही रहेगा, ठीक है। वहाँ पर आपको हर क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शन मिलेंगे।
फिर है अगला कि eighty three forty six twenty twelve. तो अगला पूछा गया आपको क्या होगा, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आप देखो एट्टी का आधा कर दिया फोर्टी, और फिर यहाँ पर तीन का दुगना कर दिया छः, फिर फोर्टी का आधा कर दिया ट्वेंटी, यहाँ पर छः का दुगना कर दिया बारह, फिर ट्वेंटी का हाफ करेंगे नहीं आधा करेंगे तो आएगा टेन। अगर उसके अगले की बात करें तो क्या होगा, ट्वेल्व का हम लोग कर देंगे हाफ, सॉरी दुगना कर देंगे टू, क्योंकि यहाँ पर दुगना होता चला आ रहा है, यहाँ पर ट्वेंटी फोर, तो टेन कॉमा ट्वेंटी फोर। वैसे तो अगला पूछा गया था तो अगला टेन ही होगा और उसके बाद होगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। फिर अगला है अल्फ़ाबेटिकल ये क्वेश्चन है कि A upon Z, B upon Y, C upon W, D upon T. तो बहुत इजी क्वेश्चन है, यहाँ पर A B C D E होगा यहाँ पर ऊपर, यहाँ पर है आ, और नीचे आपका देख सकते हो यहाँ पर जेड और वाई के बीच में कुछ डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर आप देखिए क्यू आर एस डब्ल्यू, यहाँ पर एक्स आना चाहिए, यानी कि एक का डिफरेंस है, एक अल्फ़ाबेट छोड़ के इसको लिखा गया है। और फिर यहाँ पर दो छोड़े गए हैं, एस टी यू वी आता है ना, यू वी को छोड़ के डब्ल्यू लिखा गया है। मैं फिर से चीज़ इस चीज़ को बताने की कोशिश करता हूँ। टी के बाद आता है यू वी, तो उसको छोड़ दिया गया और फिर लिखा गया डब्ल्यू, यानी कि यहाँ पर दो अल्फ़ाबेट्स को छोड़ा गया है। फिर डब्ल्यू के बाद आता है एक्स, तो एक्स को छोड़ दिया गया है और वाई लिखा गया, यानी कि यहाँ पर एक अल्फ़ाबेट को छोड़ा। और वाई के बाद सीधे जेड आता है, यानी कि यहाँ पर एक भी अल्फ़ाबेट को नहीं छोड़ा गया है, यानी ज़ीरो अल्फ़ाबेट्स को छोड़ा गया है। और तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पीछे तीन अल्फ़ाबेट को छोड़ छोड़ा गया होगा, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए क्यू आर एस, तो क्यू आर एस को छोड़ा गया होगा, यहाँ पर पी आया होगा, तो ई अपॉन पी सही आंसर हो जाएगा, जो कि है ऑप्शन नंबर बी में आपके, तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है A B Z B C Y C D X, और फिर आपको अगला बताना है। तो देखिए ए बी, फिर उसके बाद यहाँ से चालू किया बी सी, ठीक है, उसके बाद यहाँ से चालू किया सी डी, तो यहाँ पर होगा डी ई, यहाँ को जो अगला होगा तीन अल्फ़ाबेट, उनमें से पहले दो अल्फ़ाबेट डी ई होंगे। और यहाँ आप देख सकते हो एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर डब्लू रहा होगा, तो डब्लू एक्स वाई जेड, ठीक है, डी ई डब्लू आपका आंसर हो जाएगा, जो कि है तीसरे ऑप्शन में, सी ऑप्शन में। फिर अगला है कि जिस प्रकार व्यायाम संबंधित है स्थूलता से, उसी प्रकार जल संबंधित है। आपका ऑप्शन है पेय से, सरोवर से, विशुद्धता से या फिर प्यास से। तो आप देख सकते हो व्यायाम स्थूलता को भगाने के लिए, यानी कि जो मोटापा होता है, फैट होता है, उसको घटाने के लिए हम लोग व्यायाम करते हैं। उसी प्रकार हम लोग प्यास को घटाने के लिए जल का प्रयोग करते हैं। तो आंसर होगा डी ऑप्शन, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि जिस प्रकार सत्य सत्यवादिता संबंधित है मिथ्यावादी से, उसी प्रकार निष्ठा संबंधित है किससे, ये आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन है आपके वफादार से, कर्मिष्ठ से, विश्वासघाती से या फिर श्रमिक से। तो तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, विश्वासघाती से। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि नीचे शब्दों के चार युग्म दिए गए हैं, इन युग्मों के शब्द केवल एक युग्म के अतिरिक्त एक समान ढंग में आपस में संबंधित हैं। वह युग्म ज्ञात करिए जिसमें दिए गए शब्द उस ढंग से आपस में संबंधित नहीं, यानी कि तीन ऑप्शन आपको ऐसे मिलेंगे जहाँ पर कोई ना कोई दोनों के बीच में, दोनों जो वर्ड्स दिए उनके बीच में कोई ना कोई संबंध है और वो सेम संबंध तीन ऑप्शंस में, लेकिन एक ऑप्शन में गलत है। तो देखिए सेना और जनरल, क्या इनमें समानता है, यानी क्या इनमें रिलेशन है। तो सेना में एक पोस्ट होती है जनरल की, होती है। उसी प्रकार यहाँ पर टीम और कप्तान, टीम में एक पोस्ट होती है, बोल सकते हो कप्तान, एक पोस्ट ही होती है एक कप्तान, ठीक है। और यहाँ पर तीसरे ऑप्शन में शिशु सदन और यहाँ पर शिशु, तो ये कोई पोस्ट नहीं है, ये कोई ऐसा लेवल नहीं है, तो ये आपका ऑप्शन हुआ क्योंकि शिशु सदन में शिशु रहते हैं, ठीक है, ये कोई पोस्ट नहीं है। और बैठक में आप समझ सकते हो, बैठक में अध्यक्ष होता है, तो वो भी अध्यक्ष एक पोस्ट होती है। फिर अगला क्वेश्चन है कि नीचे दी हुई चार संख्याओं में से तीन संख्याएँ किसी वजह से एक जैसी हैं, बाकी एक संख्या उस वजह से अन्य तीनों से भिन्न है। वह ज्ञात वह संख्या ज्ञात करो जो अन्य से भिन्न है। तो आपके ऑप्शंस देख लो, 81, 77, 63, 49। तो बहुत इजी क्वेश्चन और इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा और विथ रीज़न दीजिएगा कि क्यों आपका ये आ, रीज, आ, ये आंसर है, मतलब ये क्यों ऑड वन आउट है, क्यों तीसरों से तीन ऑप्शन से अलग है। तो इसका आंसर आप विद रीज़न दीजिएगा। आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से तीन किसी कारण से एक जैसे हैं इसलिए एक समूह बनाते हैं, वह एक ज्ञात करो जो उस समूह में नहीं है। तो तीनों में कोई एक रिलेशन होगा, ठीक है, दोनों जो लेटर्स दिए उनमें, लेकिन एक ऑप्शन आपका ऐसा होगा जिनमें दोनों में रिलेशन वो नहीं होगा। तो चलिए देख लेते हैं, इनमें जनरली ऐसे क्वेश्चंस में डिफरेंस का खेल होता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे एस का पोजीशन क्या होता है अल्फ़ाबेटिकल, वो होता है आपका 19, और एन का क्या होता है, वो होता है 14। तो 19 में 14 घटाइए तो कितना आएगा, 5 आएगा। और एक बात ध्यान रखिए कि जो भी अल्फ़ाबेटिकल इनका है नंबर्स हैं, जो अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन है, वो आप याद कर लीजिएगा, बहुत आपके काम आते हैं। यहीं पे देख लीजिए, बिल्कुल काम आ रही हैं। और भी दूसरा ऑप्शन आप चेक करिए, दूसरे ऑप्शन में जी का पोजीशन क्या होता है, तो जी का पोजीशन होता है सेवन, सात होता है, और बी का पोजीशन होता है टू, यानी कि दो। तो दोनों का घटाएंगे तो आएगा पाँच, यानी कि उसमें भी पाँच है और इसमें भी पाँच है। तीसरे घटा के देखते हैं, तीसरे में के की पोजीशन क्या होती है, इसकी पोजीशन होती है के की ग्यारह, ग्यारह और एफ की होती है छः, तो उसको ग्यारह में छः घटाएंगे तो पाँच आएगा। फिर एच डी देखिए, एच डी में आप इसकी जो पोजीशन होती है एच की, वो आठ होती है और डी की होती है चार, तो आठ में चार घटाओगे तो चार आएगा। तो ये आपका गलत होगा ऑप्शन, डी ऑप्शन अलग है, क्योंकि इन दोनों के बीच में चार चार का डिफरेंस आ रहा है तीनों ऑप्शन में, लेकिन इसमें सॉरी पाँच पाँच का डिफरेंस आ रहा है इन तीनों में, लेकिन इसमें चार का डिफरेंस आ रहा है, इस वजह से ये ऑप्शन आपका अलग होगा और यही आपका आंसर होगा डी ऑप्शन। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको कुछ ही क्वेश्चंस लेके रीजनिंग से बस स्टार्ट किया, क्योंकि हम लोग का पहला वीडियो है रीजनिंग का, और आप चिंता मत कीजिए और अब रेगुलरली ये वीडियोस आते रहेंगे। तो मेक श्योर आपको करना क्या है, बस अपने आप से ऑनेस्टली इन क्वेश्चंस को लगाइए, फिर चेक कीजिए, बस साइड में रख दीजिए, इतना ही आप लोगों के लिए काफ़ी है। और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है और वीडियोस बनाने के लिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो मेक श्योर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।